दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक रहेगा फेंसेस। इस प्ले को लिखा है August Wilson ने। इस प्ले को लिखा गया था 1983 से 1987 के बीच अमेरिका में, और साथ ही ये प्ले पब्लिश हुई थी जून 1986 में। इस प्ले की सेटिंग 1957 से 1965 के बीच अमेरिका के एक शहर पिट्सबर्ग में रखी गई है। दोस्तों, इस प्ले की पूरी स्टोरी एक अमेरिकन ब्लैक फैमिली पर बेस्ड है, यानी कि अफ्रीकन अमेरिकन फैमिली पर। तो दोस्तों, आइए सबसे पहले हम इस प्ले के टाइटल को डिस्कस करते हैं। दोस्तों, फेंस का मतलब होता है चार दीवारी। दोस्तों, आपने जब भी कभी किसी अमीर व्यक्ति का घर देखा होगा तो आपने उसके घर के चारों तरफ बाउंड्री वाल देखी होगी, यानी कि फेंस। बड़े लोग अपने घर के चारों तरफ फेंस इसलिए बनवाते हैं ताकि वो अपने घर के अंदर सुरक्षित रह सकें। और इस चीज़ से पता चलता है कि बड़े लोग हमेशा अपने आप को सिक्योर रखना चाहते हैं, उसी में उनकी रिस्पेक्ट भी होती है। तो क्योंकि दोस्तों वहाँ पर अमेरिका में ब्लैक लोगों को उतनी रिस्पेक्ट नहीं दी जाती, लेकिन फिर भी ये फैमिली ब्लैक होने के बावजूद अपने घर के चारों तरफ फेंस बनाना चाहती है, क्योंकि भले ही ये लोग काले दिखते हैं लेकिन इनके भी पास इनकी खुद की रिस्पेक्ट है, जिसकी वजह से ये भी चाहते हैं कि इनके घर के चारों तरफ फेंस बनी हो। तो दोस्तों आइए अब हम इस प्ले को डिस्कस करते हैं। ये टू एक्ट का प्ले है। दोस्तों इस प्ले का प्रोटैगनिस्ट है ट्रॉय, जो कि एक अफ्रीकी अमेरिकी निवासी है और यहाँ पर अमेरिका में पिट्सबर्ग नामक नगर में रहता है। जिस वक्त ये प्ले स्टार्ट हुआ है, यानी कि 1957 में, उस टाइम पर ट्रॉय की एज है 53 ईयर्स। ट्रॉय का एक दोस्त भी होता है जिसका नाम था बोनो। ट्रॉय और बोनो दोनों ही कूड़ा उठाने का काम करते हैं। अमेरिका में हर फ्राइडे को पे डे होता है, यानी कि उस दिन वर्कर्स को उनकी सैलरी दी जाती है। ट्रॉय को कूड़ा उठाने के काम के लिए 76 डॉलर दिया जाता है, जिसमें से 70 डॉलर वो अपनी वाइफ रोज़ को दे देता है घर का खर्च चलाने के लिए, और बाकी के 6 डॉलर वो अपने दोस्त के साथ विस्की को पीता है। इसी तरह से ट्रॉय और बोनो हर फ्राइडे को विस्की इंजॉय करते हैं और अपनी पास्ट की लाइफ को याद करते हैं। एक्चुअली दोस्तों इस ट्रॉय को एक शिकायत है अपने बॉस से कि उसको गाड़ी क्यों नहीं चलाने दिया जाता, क्योंकि ट्रॉय और बोनो दोनों ही काले थे, ब्लैक अमेरिकन थे, इसलिए इनके साथ भेदभाव किया जाता था और इनसे केवल निम्न स्तर का काम ही करवाया जाता था। ट्रॉय बोनो को अपने फोर फादर्स के बारे में बताता है कि वो सभी अमेरिका में कैसे पहुंचे। वो बताता है कि एक टाइम पर, यानी कि एटीन्थ सेंचुरी के अराउंड, उनके फोर फादर्स को गुलाम बनाकर अमेरिका में लाया गया था और फिर उनसे बहुत ही गंदा बिहेव किया जाता था, जानवरों के जैसे, और उन्हें निम्न स्तर का काम करवाया जाता था, साथ ही उनको बहुत मारा पीटा जाता था, बस इसलिए क्योंकि वो सभी काले दिखते थे। लेकिन फिर बाद में अब्राहम लिंकन के टाइम पर अमेरिका के अंदर सिविल वार हुई और फिर वहाँ से स्लेवरी को ख़त्म कर दिया गया। आगे ट्रॉय बोनो से ये भी कहता है कि स्लेवरी भले ही ख़त्म हो गई हो, लेकिन आज भी काले लोगों को उस तरह का रिस्पेक्ट नहीं दिया जा रहा है और ना ही उनको बड़े लेवल का काम करने दिया जाता है। इसके बाद ट्रॉय बोनो से कहता है कि उसका एक बार डांसर के साथ अफेयर है जिसका नाम है अल्बर्टा। ट्रॉय की शादी हो चुकी है रोज़ से और उसकी शादी को 18 साल हो चुके हैं। उन 18 सालों में रोज़ ने उससे सच्चा प्यार किया है और पूरे फैमिली की काफ़ी अच्छी केयर की है, लेकिन फिर भी ट्रॉय को अल्बर्टा से सच्चा प्यार हो गया है। ये सभी बातें ट्रॉय बोनो से कहता है, लेकिन ट्रॉय इस बात को एक्सेप्ट करता है कि रोज़ ने उसके लाइफ में आकर उसके लाइफ को बहुत ही अच्छा बना दिया है।
ट्रॉय और बोनो ये सभी बातें कर रहे थे, तभी वहाँ पर रोज़ आ जाती है। रोज़ ट्रॉय को बताती है कि उसके बेटे कोरी का बेसबॉल टीम में सिलेक्शन हो गया है। रोज़ कहती है कि कोरी अपने कॉलेज के टीम की तरफ से खेलेगा। इस बात को सुनकर ट्रॉय नाराज़ हो जाता है। ट्रॉय कहता है कि अभी कोरी को खेलने दिया जाएगा, लेकिन फिर बाद में लीग मैचेस में उसे हटा दिया जाएगा। ट्रॉय रोज़ से कहता है कि हम लोग काले दिखते हैं और काले लोगों के साथ अमेरिका में यही होता आया है, उसके साथ भी हो चुका है। दोस्तों आपको बता दें कि ट्रॉय भी एक टाइम पर बहुत ही अच्छा बेसबॉल प्लेयर था, लेकिन काले होने की वजह से उसको भी टीम से बाहर कर दिया गया था। इसलिए ट्रॉय नहीं चाहता कि जो सिचुएशन उसने फेस किया है वही सिचुएशन उसके बेटे को भी फेस करना पड़े। उसकी बातों से रोज तो एग्री होती है, लेकिन फिर वो ट्रॉय को समझाने लगती है कि तुम ऐसा मत सोचो, समय बदल गया है, हो न हो हमारे बेटे को लीग मैचेस में खेलने दिया जाएगा। ट्रॉय के दो बेटे थे, उसके दूसरे बेटे का नाम था लियोन्स। ये लियोन्स सिंगर बनना चाहता था। वो कभी नहीं चाहता था कि वो बाकी काले लोगों की तरह निम्न स्तर का काम करे, इसलिए उसने सिंगर बनने का सपना देखा था। उस लियोन्स की शादी भी हो चुकी थी एक नर्स से, लेकिन अभी भी वो अपने लाइफ में सेटल नहीं था। फ्राइडे के दिन वो अपने फादर से दस डॉलर उधार लेने के लिए आता है। जब लियोन्स की माँ रोज़ उसको पैसे दे देती है तो उसका पिता ट्रॉय कहता है कि ऐसे घूमने से काम नहीं चलेगा, मेहनत करनी पड़ती है, पैसा कमाना पड़ता है। अपने पिता की बातों को सुनकर लियोन्स कहता है कि उसने जो भी पैसे लिए हैं वो जल्द ही उसको वापस कर देगा। ट्रॉय के घर में उन लोगों के साथ उसका एक भाई भी रहता है जिसका नाम है गैब्रियल। ये गैब्रियल एक सैनिक था, इसने सेकेंड वर्ल्ड वार में लड़ाई की थी। उस टाइम पर इस गैब्रियल को कुछ चोटें भी आई थी, जिसकी वजह से गैब्रियल मानसिक रूप से बीमार हो गया था। जब गैब्रियल सेना से रिटायर होता है तो इसको तीन हज़ार डॉलर मिलता है पेंशन के रूप में। उस पैसे से ट्रॉय एक घर खरीद लेता है और फिर उसकी पूरी फैमिली उस घर में खुशी-खुशी रहने लगती है। रोज़ गैब्रियल का बहुत ही ख्याल रखती है। ट्रॉय को अमेरिका में रह रहे काले लोगों की एक आदत नहीं पसंद आती। वो लोग हमेशा लॉटरी खरीदते हैं और उसमें अपना बहुत सारा पैसा गंवा देते हैं। काले लोग ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि वो अमीर बनना चाहते हैं। उनको निम्न स्तर का काम करने दिया जाता है और छोटे काम करके बस छोटे पैसे ही कमाए जा सकते हैं। इसलिए उनको ऐसा लगता है कि अगर उनको लॉटरी में पैसे मिल जाएंगे तो वे अमीर बन जाएंगे। ट्रॉय की वाइफ रोज़ भी कभी-कभी लॉटरी खरीदती है, लेकिन ट्रॉय उसको मना करता है। ट्रॉय को हमेशा ही एक बात का दुख होता है। ट्रॉय को लगता है कि उसके भाई को जो भी पैसे मिले थे ट्रॉय ने उसको अपने लिए खर्च कर लिए। लेकिन उसकी इस बातों पर रोज़ उसको समझाती है। वो कहती है कि घर खरीदना कोई गलत काम नहीं है और आखिर तुम्हारा भाई भी तो हम लोग के साथ ही रह रहा है। ट्रॉय के दोनों बेटे ही ट्रॉय की तरह निम्न स्तर का काम नहीं करना चाहते थे, इसलिए उसका एक बेटा सिंगर बनना चाहता था और दूसरा बेसबॉल प्लेयर। एक दिन कोरी अपने पिता से कहता है कि उसको टेलीविज़न पर स्पोर्ट देखना है, इसलिए उसको एक टेलीविज़न लाकर दिया जाए। इस बात पर ट्रॉय कोरी से कहता है कि एक टेलीविज़न के लिए लगभग दो सौ डॉलर खर्च हो जाएंगे और मैं इतने पैसे नहीं दे सकता क्योंकि अभी घर के चारों तरफ फेंस बनानी है और साथ ही घर की मरम्मत भी करवानी है। अगर तुम लोग टेलीविज़न देखना चाहते हो तो दोनों भाई सौ सौ डॉलर का कंट्रीब्यूशन करके एक टेलीविज़न ला सकते हो। आगे ट्रॉय कोरी को समझाता है कि बेसबॉल खेलना छोड़ दो और स्टोर पर जाकर काम करो। इस बात पर कोरी कहता है कि उसने स्टोर पर काम करना एकदम से बंद कर दिया है। उसकी बातें सुनकर ट्रॉय को गुस्सा आ जाता है। वो कहता है कि एक दिन तुम्हें ये बेसबॉल ले डूबेगा, अभी तुमको इस बात का एहसास नहीं है, जब तुमको लीग मैचेस से हटा दिया जाएगा तब तुम समझोगे कि स्टोर पर काम करने का डिसीजन ही सही था। ट्रॉय जाकर कोरी के कोच से कह देता है कि कोरी का टीम से नाम काट दिया जाए। ये चीज़ सुनकर कोरी को गुस्सा आ जाता है। वो अपने पिता से नफरत करने लगता है। वो गुस्से गुस्से में कहता है कि आपने कोई बड़ा काम ज़िंदगी में नहीं किया, इसलिए आप नहीं चाहते कि मैं कोई बड़ा काम करूँ। कोरी की बातें सुनकर ट्रॉय कुछ भी नहीं कहता और फिर वो एटीन सेंचुरी के टाइम को याद करने लगता है कि किस तरह से काले लोगों के साथ अमानवीय व्यवहार किया जाता था। लेकिन फिर धीरे धीरे स्थिति में परिवर्तन होने लगी और फिर कुछ ही टाइम के बाद ट्रॉय वहां पर ट्रक ड्राइवर बन जाता है। इसके बाद फिर ट्रॉय और बोनो दोनों फेंस बनाने लगते हैं। फेंस को बनता हुआ देखकर रोज़ बहुत खुश होती है क्योंकि रोज़ अपने फैमिली से बेहद प्यार करती है। वो सभी को एक चार दीवारी के अंदर खुश देखना चाहती है। ट्रॉय का बेटा कोरी बहुत आलसी था। वो फेंस बनाने पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता था। उधर ट्रॉय भी पूरी तरह से नहीं चाहता था कि फेंस बन जाए, वो केवल रोज़ के जिद को पूरा कर रहा था। उधर ट्रॉय हमेशा ही झूठ बोलकर अपनी गर्लफ्रेंड अल्बर्टा से मिलने बार में जाया करता था। ये सब चीज़ें देखकर बोनो ट्रॉय से कहता है कि तुम्हें अपनी वाइफ रोज़ के प्रति वफादार होना चाहिए क्योंकि रोज़ तुमसे और तुम्हारी फैमिली से बहुत प्यार करती है। लेकिन बोनो की बातों पर ट्रॉय बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता और उससे मिलना जारी रखता है। वो रोज़ को ये सारी बातें तब बताता है जब अल्बर्टा प्रेग्नेंट हो जाती है। ट्रॉय की बातें सुनकर रोज़ शॉक्ड हो जाती है। उसको सबसे ज़्यादा बुरा लगता है। वो कहती है कि वो अठारह सालों से ट्रॉय से सच्चा प्यार कर रही है, लेकिन फिर भी ट्रॉय ने उसके साथ धोखा किया है। ट्रॉय रोज़ से माफ़ी मांगता है, लेकिन फिर आगे ये भी कहता है कि वो अल्बर्टा से प्यार करता है। उसकी बातें सुनकर अल्बर्टा और भी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है। वो कहती है कि तुम एक स्वार्थी व्यक्ति हो, तुमने हमेशा मेरा और मेरे परिवार का फ़ायदा उठाया है। देखते ही देखते रोज़ और ट्रॉय के बीच बातें बहुत बढ़ जाती हैं। ट्रॉय को गुस्सा आ जाता है और वो रोज़ को कसकर पकड़ लेता है, जिसकी वजह से रोज़ चिल्लाने लगती है। अपनी माँ को चिल्लाता देख कोरी डर जाता है। उसको ऐसा लगता है कि उसका पिता उसकी माँ को कोई नुकसान न पहुंचा दे, इस वजह से वो अपने पिता के ऊपर पीछे से किसी चीज़ से हमला करता है। कोरी जैसे ही ट्रॉय के ऊपर हमला करता है, ट्रॉय ज़मीन पर गिर पड़ता है। वो गुस्सा हो जाता है और फिर कोरी को घर से बाहर निकाल देता है। अब ट्रॉय अपने ही घर में एक अजनबी के जैसे रहने लगता है। रोज़ उससे बिल्कुल भी बात नहीं करती और फिर बोनू भी उससे मिलना जुलना कम कर देता है। एक दिन रोज़ ट्रॉय से कहती है कि काम करके सीधे घर आना। इस बात पर ट्रॉय कहता है कि उसे अस्पताल जाना है क्योंकि अल्बर्टा अस्पताल में भर्ती है। तभी अस्पताल से फ़ोन की घंटी बजती है। रोज़ फ़ोन उठाती है और उसको पता चलता है कि अल्बर्टा ने एक बच्ची को जन्म दिया है, लेकिन जन्म देने के बाद ही अल्बर्टा की मौत हो गई है। ये बात सुनकर ट्रॉय हताश हो जाता है। ट्रॉय को इस तरह से पछताता हुआ देख रोज़ कहती है कि ये सब तुम्हारे ही पापों का नतीजा है। ये सब होने के तीन दिन बाद ट्रॉय उस बच्ची को अपने घर ले आता है और उसका नाम रखता है रेनेल। घर आने के बाद ट्रॉय रोज़ से कहता है कि ये मेरा ही खून है, ये मेरी बेटी है। जिस प्रकार तुमसे पैदा हुए मेरे दो बेटे कोरी और लियोन्स हैं, इसी तरह से ये मेरी बेटी रेनल भी है। ट्रॉय कहता है कि जिस तरह से मैंने तुम लोगों को कभी अलग नहीं किया, इसी प्रकार मैं इसे भी कभी अलग नहीं होने दूंगा। ये कहते हुए ट्रॉय अपने यार्ड में बैठ जाता है उस बच्ची को गोद में लेकर और एक धार्मिक गीत गाने लगता है। ये सब देखकर रोज़ उस बच्ची से प्रभावित हो जाती है। वो उसको गोद में लेती है और कहती है कि आज से ये मेरी बेटी है, जो कुछ भी हुआ इसमें इसकी कोई गलती नहीं है। वो ट्रॉय से कहती है कि ये बेटी तो मेरी हो गई, लेकिन तुम मेरे कभी नहीं हो सकते, मैंने तुम्हें त्याग दिया है। अब ट्रॉय के घर में सब कुछ बदल चुका होता है। रोज़ उस बच्ची का देखभाल अपनी बेटी के जैसे करती है, साथ ही वो चर्च भी जाने लगती है। उधर ट्रॉय के दोनों बेटे नौकरी की तलाश में व्यस्त रहते हैं और बोनो भी ट्रॉय से मिलना एकदम से ही बंद कर देता है। ट्रॉय अब भी अपने पे डे यानी कि फ्राइडे के दिन अकेले ही वाइन पीता है। अब वो एक ट्रक ड्राइवर बन चुका है और वो एक वाइट लोगों की श्रेणी में आ गया है। घर में इतना सब कुछ होने के बाद भी ट्रॉय रोज़ की इच्छा पूरी करता है और वो अपने फैंस को पूरी तरह से बना लेता है। घर में सब अलग थलग रहने लगते हैं और रेनल भी धीरे धीरे बड़ी हो रही होती है। लगभग उस टाइम से सात सालों के बाद जब रेनल सात साल की हो जाती है, उसके तीन साल पहले ही ट्रॉय रिटायर हो चुका होता है। रिटायरमेंट के बाद ट्रॉय अपने घर में बेसबॉल खेल रहा होता है। उसी टाइम उसको हार्ट अटैक आ जाता है और वो मर जाता है। उसकी मौत के बाद रोज़ को बहुत दुख होता है और वो ट्रॉय को माफ़ कर देती है। ट्रॉय का बेटा कोरी एक मरीनर बन चुका होता है। वो शिप में काम कर रहा होता है। उसको जब पता चलता है कि उसके फादर की डेथ हो गई है तो अपने माँ से मिलने के लिए आता है। उधर लियोन्स नकली चेक बनाने की वजह से जेल में रहता है। कोरी जब अपने माँ से मिलता है तो वो अपने पिता के फ्यूनरल में नहीं जाना चाहता है। उसकी माँ समझाती है कि तुम्हारे पिता ने जीवन भर मेहनत किया है और कभी भी तुम्हारा बुरा नहीं चाहा। तुम्हारा पिता जैसा भी था उसने तुम लोगों के लिए बहुत कुछ किया है। साथ ही रोज़ ये भी कहती है कि तुम्हारे पिता ने तुमको कभी भी बेसबॉल खेलने की आज्ञा नहीं दी, क्योंकि वो जानते थे कि तुम लोग इस चीज़ से कभी सफल न होते। आगे वो कोरी से कहती है कि हर पिता चाहता है कि उसका बेटा उससे भी ज़्यादा मेहनत करे और उससे भी सफल इंसान बने। तुम्हारे पिता भी यही चाहते थे। अपनी माँ की बातें सुनकर कोरी अपने पिता ट्रॉय के फ्यूनरल में जाने के लिए राजी हो जाता है। रेनल और लियोन्स भी आते हैं। ट्रॉय का भाई पागल होने की वजह से पागल खाने में रहता है। उसको जैसे ही पता चलता है कि उसके भाई की मौत हो गई है, वो भी आता है। वे सभी एक साथ खड़े होकर ट्रॉय के फ्यूनरल में एक गीत गाते हैं। साथ ही गैब्रियल एक ट्रम्पेट टाइप का म्यूजिक बजाता है। ट्रॉय के तीनों बच्चे और उसका भाई गैब्रियल, वो सभी लोग ट्रॉय के लिए प्रे करते हैं कि उसको स्वर्ग में जगह मिले। ट्रॉय के मरने के बाद उसका पूरा परिवार संगठित हो गया और वो सभी एक साथ रहने लगे। दोस्तों, I hope कि आपको ये प्ले ज़रूर पसंद आया होगा। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।